हेलो डियर फ्रेंड्स बेलकम बैक टू माई चैनल शशीज क्रियेटिविटी फ्रेंड्स आज की वीडियो कुछ अटकर है आज मैं कुछ ऐसे डियाईवाई शेयर कर रही हूँ जो हमारे बच्चों के लिए हैं जैसा कि आपको पता है कि अभी समर वेकेशन्स चल रही हैं और सभी के बच्चे घरों में हो रहे हैं बोर उन्हें कहीं बाहर भी हम नहीं निकलने दे सकते हैं इस बीमारी के चलते हुए तो आज कुछ अक्टिविटीज अपने बच्चों के साथ करके उन्हें घर में इंगीज रख सकते हैं और उन्हें कुछ क्रियेटिव बना सकते हैं तो मैंने इन्हें अक्टिविटीज को एकड़म इजी रखा है ताकि हमारे बच्चे हैं जो इन्हें अपने आप से create कर सकें आप उनकी help सिर्फ cut करने में कर सकते हैं तो first DIY है हमारे ये book mark जिसके लिए मैंने एक hard paper लिया है और इसमें से एक feather का shape draw करके cut कर लिया है अब इसमें आप different different colors के crayons colors इसमें fill कर सकते हैं और कोई भी अपनी पसंद का quotation इसमें लिख सकते हैं अब यहाँ पर इसकी tail पर हम एक hole कर लेंगे और इस तरह का कोई भी thread लेकर इसमें tie कर लेंगे और पीछे की side में एक आपके गर में जो भी मोती पड़ा हो मैं यहाँ पर इसमें लगा रही हूँ आए तो मोती की जगे button भी use कर सकते हैं तो friends ready है हमारा यह easy and simple bookmark जो की बच्चे आसानी से बना लेंगे तो friends second DIY है यह छोटा सा dust wing जिसे बच्चे अपनी desk पर रखकर कोई भी garbage इसमें थ्रो कर सकते हैं इसके लिए मैंने यहाँ एक लिया है cardboard box जिसे मैं hut के shape का cut कर रही हूँ कोई भी बच्चे इस वीडियो को देख रहे हैं तो please cut कर वाने के लिए अपने मम्मी या पापा को ही बुलाईएगा अब इस dust bean का डकन बनाने के लिए मैंने यहाँ एक hard cardboard piece लिया है जिसे इस तरह से fold करकर हम इस जो हमने यह box बनाया है उसके size का ही cut कर लेंगे अब मैं यहाँ पर जो A4 size के paper होते हैं इस box के उपर stick कर रही हूँ आप चाहें तो इसके उपर direct paint कर सकते हैं लेकिन उसके लिए हमें 2-3 coat paint करना होगा तो इसलिए मैं इसके उपर पहले paper stick कर रही हूँ ताकि हम जो भी color इसके उपर करें वो अच्छे से pop-up को के निकले इस paper से हम इस पूरे box को 4 side से cover कर लेंगे मैं इसे यहां paint करने के लिए yellow color से इसे paint कर रही हूँ आपके पास जो भी color है poster color और water color यूज़ कर सकते हैं मैं यहां color में थोड़ा fabric all mix करके इसे paint कर रही हूँ ऐसा करने से हमारे color में थोड़ी shine बढ़ जाती है अब जो इस dustbing का हमने डकन बनाया था उसे भी एक paper से cover कर लिया है और एक चोटा सा hard paper का piece लेकर और मैंने कुछ इस तरह से इसके उपर stick कर लिया है जैसा कि आप वीडियो में देख पा रहे हैं इसका lidl ready किया था वो dry हो चुका है अब मैंने यहां लिये एक ice cream की stick इसकी जगे आप कोई भी pencil या खाली pen का भी use कर सकते हैं और इसे दौनों साइट fabric लगा कर इसे box में stick कर दिया है अब यह color हमारा सूप चुका है तो हम इस पे कोई भी design draw कर लेंगे मैं यहां एक face का design draw कर रही हूँ और इसमें red color फिल कर लेंगे अब आप इसे अपनी creativity के according आपके घर में जो भी सामान है उसे decorate कर सकते हैं यहां मेरे पास कुछ बिंदिया रखी थी जिसे ही मेरा बेटर stick कर रहा है तो friends ready है हमारा यह just win जिसे बच्चे easily use कर सकते हैं और अपने room को clean रख सकते हैं friends हमारा third DIY यह यह pen stand इसे बनाने के लिए मैंने यहां लिया है aluminium foil का यह roll इसे हम जितने भी आपको organizer बनाने हैं या pen stand बनाने हैं उतनी pieces में cut कर लीजिए मैं इसे three piece में cut कर रही हूँ friends इसे cut करते समय यह ध्यान रखे कि इन्हें हमें बहुत जदा लंबा cut नहीं करना है नहीं तो हमें अपने color span निकालने में problem होगी तो मैं इसे three piece में cut कर लिया है और इस तरह से एक cardboard piece लिया है जिसे मैं इसका base cut कर रही हूँ एक circle बना के cut कर लूँगी और इसके base पर इसे stick कर लूँगी थे जब हुआः पस्टर्प में एंग है जाड़ी तो जाड़ी तो जाड़ी तो अब हमने जो रॉल में से पीस कट किये थे या तो इनको आप इस तरह से पेपर से कवर कर सकते हैं या डारेक्ट पेइंट अपलाई कर सकते हैं मैं यहां इन कुछ को पेपर से कवर कर रही हैं और कुछ को डारेक्ट कलर से पेइंट कर लूगी अब मैंने इन स्टैंड को यलो वाइट एंड ब्राउन कलर में पेइंट कर लिया है अब जिस भी करेक्टर के फेस इस इन पर बनाना चाते हैं वो ड्रॉ कर लीजिए मैं यहां पर टाइगर जिराफ और जेबरा का फेस ड्रॉ कर रही हूं फर्स्ट पाला मैं टाइगर का फेस ड्रॉ कर रही हूं इसके लिए मैंने एक मार्कर पहन लिया है जिसे मैं यहां ड्रॉ कर लूँगी अब इनके फेसिस को हम पेइंट कर लेंगे तो आप जैसा मैं वीडियो में कर रही हूं मुझे फॉलो करके कर सकते हैं ऑनके आप ड्रॉ कुभ झाल झाल इसकी बाड़ी को भी हम इस तरह से कुछ स्ट्रिप्स बनाकर पेंट कर लेंगे इसकी बाड़ी को मैं जिराफ के जैसा फेस बना रही हूँ झाल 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 हमने तीनों स्टैंड्स को पेंट कर लिया है अब मैं यहां ले रही हूँ एक हार्ड पेपर जिसमें मैंने एर्स ट्रॉ करके कट कर लिये हैं झाल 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 यहां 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 यह फेब कॉल के हल्प से स्टिक कर लेंगे पर एक टिली का शेफ बना कर उसे कट कर रही हो और उसे पेंट भी कर लूँगी और फैबिकॉल के हल्प से स्टिक कर लेंगे लेंट लेंट कर रेंट गरपिझे गिली और भालपिन देख देंगा क्या देव subject बॉललバऴह देख लेंटो देख और नाकर रट रट रुर्व भॉलशाग夠 हमारि ये बीटुफुल सी पैन स्टेंड जिनमें हम अपनी पैन स्टोर नास्ट जो एक्टिविटी है हमारी वह ये फैमली फोटो ट्री है जीसे बच्चे बनने में बहुत इंजॉय करते हैं तो इसके लिए मैंने कार्वोड पीस एक्रेलिक पेंट से से पेंट कर रही हूँ आप जाएं तो पुस्टर कलर भी यूज़ कर सकते हैं इसे पेंट करने के बाद हम इसे ड्राइ होने के लिए रख देंगे और इस तरह के एक धर्माकॉल प्लेट्स मैंने ली है जिस पर मैं यहाँ पर एक ट्री का पैटर्न ड्रॉ कर रही हूँ आपके पास इस तरह की धर्माकॉल प्लेट्स नहीं है तो आप कार्बोर पीस का भी यूज़ कर सकते हैं इस ट्री को हम सरकल के ऊपर फैबिक और लगा कर स्टिक कर लेंगे और कोई इसके ऊपर बुक रख देंगे ताकि यह अच्छी तरह से स्टिक हो जाए अब मैं यहाँ कुछ लीफ्स कट कर रही हूँ अब इन लीफ्स को आप अपने अकॉर्डिंग अरेंज़ कर सकते हैं अब कोई थ्रेड लेके इसका हम हैंगर बना लेंगे आप चाओ तो इसे डवल साड़े टेप से भी बॉल पर स्टिक कर सकते हैं यहोव फ्रेंड्स आपको आज की यह एक्टिविटीज अपने बच्चों के लिए पसंद आएंगी और आपके बच्चे इन्हें इंजॉय करेंगे तो प्लीज वीडियो को लाइक करें शेयर करें और साथ ही मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें थैंक्स वर वाचिं दिस वीडियो